आप सबको पता है, कल क्राइम ब्रांच की एक टीम, दिली पुलीस की एक टीम, मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल जी के आवास पर आई थी, और एक नोटिस देना चाह रही थी, पांच घंटेों तक उन्होंने सडक पर इंतजार किया, और आखिर में ये नोटिस, सी एम दफ्तर के किसी स्टाफ को देखे गए, ये नोटिस की कॉपी मेरे पास है, ये है नोटिस की वो कॉपी, ना इसमें कोई FIR का जिकर है, ना तो ये समंस है, ना ये कोई preliminary inquiry है, ना इसमें कोई CRPC की धारा का mention है, ना IPC की धारा का mention है, केवल और केवल वाइट पेपर पे ये ए दुख होता है कि एक खत को सौपने के लिए भाजपा ने दिल्ली पुलीस के एक सीनियर अफसर को पांच घंटे तक नोटंकी कराने के लिए मुख्यमत्री आवास के घर के बाहर सडक पे नचाया, बहुत दुख होता है, हमारी साहनभूती है इस अफसर से कि उनको ये काम क मजबूर किया, आप खुद सोचिए, ये केबल और केबल एक खत है, हर दिन अगर आप देखो तो किसी के भी घर Amazon, Flipkart के Delivery Boys आते हैं, कुछ देके जाते हैं, कोई खत आता है, पोस्टमेन आता है, छिट्टी देके जाता है, हर मंतरी के घर के बाहर या हर मुख्यमंतरी के घर पे एक डाक आफिस होती है, जो ये खत रिसीव करती है, तो ये क्यूं हुआ कि क्राइम ब्रांच के एक सीनियर अफसर को भाजपा के कहने पर पांच घंटे तक केबल और केबल यही गुजारिश करने के लिए कि नहीं मैं दूंगा तो मुख्यमंतरी के हाथ में नहीं था, मुझे दुख होता है क्राइम ब्रांच के इस अफसर पर कि जब उसने नौकरी जॉइन करी थी, तब क्या सोचा होगा, कि मैं क्राइम को खतम करने के लिए नौकरी में आया हूँ, दिल्ली जैसी राजधानी में अगर मुझे क्राइम ब्रांच में ऑफिसर बना रहोंगा, और उसके बाद भी, उसके बाद भी जो उन्होंने किया, वही हुआ कि सी एम ओफिस के किसी अफसर को वो चिठी देके गए झाल